दिल्ली दर्पन टीवी पेश करते हैं पंधरे अगस्त पंधरे कहानियां पाकिस्तान 14 अगस्त को आजाद हुआ था और भारत 15 अगस्त को पाकिस्तान हर साल भारत के सुतंतरता दिवस से एक दिन पहले 14 अगस्त को अपनी आजादी का दिन मनाता है जबकि भारत 15 अगस्त को इसके जश्ण में डूपता है आजाधी एक दिन में नहीं बलकि वर्षों के संगर्ष के बाद मिली आजाधी के लिए पहला बलेदान 1857 में दिया गया और इस संगर्ष के हीरो थे मंगल पांडे 14 अगस्त की मध्यरात्री को जवाहला नहरू ने एक भाशन दिया था ट्रिस्ट विद डेस्टिनी इसे पूरी दुनिया ने सुना लेकिन महात्मा गांधी ने नहीं क्योंकि वो 9 बजे सोने चले गए थे भारत 15 अगस्त को आजाद जरूर हो गया लेकिन उसका कोई अपना राष्टगान नहीं था हाला कि रविंद्र नाथ टैगोर जन गर्मन 1911 में ही लिख चुके थे लेकिन ये हमारा राष्टगान 1950 में ही बन पाया 15 अगस्त 1947 को पूरा देश आजादी के जश्म में डूबा था लेकिन गांधी जी इसमें शामिल नहीं हो पाये थे क्योंकि वो इस समय कलकता में हिंदू और मुस्लिम के दंगों को रोकने में लगे थे भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा 15 अगस्त तक नहीं थी ये 17 अगस्त को डेड क्लिफ लाइन के रूप में घीची गई थी अमेरिका को आजाद हुए 240 साल हो चुके हैं लेकिन भारत को सिर्फ सत्तर साल और आज भारत विश्व में सबसे तेजी से बढ़ती अर्थ विवस्ता है हर स्वतंत्रता देवस पर मानन ये प्रधान मंत्री लाल के लिए से जंडा फैराते हैं लेकिन 1947 में ऐसा नहीं हुआ था भारत के पहले प्रधान मंत्री श्री जवाहलन नहरू ने 16 अगस्त को लाल के लिए से जंडा फैराया था आजादी के बाद पूर्तगाल ने अपने समिधान में संशोधन करके गोवा को अपना हिस्सा घोशित कर दिया था फिर 19 दिसंबर 1961 को भारत या फोच ने गोवा पर अपना कबजा कर भारत का हिस्सा बना लिया 15 अगस्त 1947 को एक रुपया एक डॉलर के बराबर हुआ करता था और सोने का भाव 88 रुपय 62 पैसे प्रतिग्राम था और आज डॉलर की कीमत बहुत बढ़ चुकी है और सोने की कीमत बहुत जादा 15 अगस्त के दिन ही वीर चक्र को मानेता दी गई थी 15 अगस्त 1972 को भारत में डाक बिन की शुरुवात की गई ये छे अंकों का नंबर होता है 15 अगस्त 1982 को इंद्रा गांधी के भाषन के साथ भारत में टीवी पर रंगीन प्रिसारन की शुरुवात हुई 15 अगस्त भारत के अलावा तीन अन्य देशों का भी स्वतंतरता दिवस है दक्षिन कोरिया जापान से 15 अगस्त 1945 को आजाद हुआ बिटेन से बहरीन 15 अगस्त को 1971 में आजाद हुआ और फ्रांस से कांगो 15 अगस्त 1960 को आजाद हुआ भारत के 15 अगस्त को ही आजाद होने के पीछे एक वज़ा है भारत को किसी भी दिन आजाद किया जा सकता था लेकिन भारत में अंग्रेजी सरकार के अंतिम वाइसराय लोड माउंट बेटन ने देश को 15 अगस्त को ही आजादी घोशित करने का निश्य लिया ऐसा इसलिए क्योंकि इस दिन ठीक दो वर्ष पहले यानि 15 अगस्त 1945 को जापान ने खुद को मित्र देशों के सामने समर्पित किया था दिल्ली दर्पन की 15 अगस्त 15 कहनिया में बस इतना ही कर दो कर दो करे इस नमब पार